में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। बच्चे की दवा एक नज़र में Usal LS Drops में तीन सक्रिय तत्व होते हैं जो एक साथ गीली खांसी, बलगम के साथ खांसी, तीव्र गले में खराश और बच्चों में अस्थमा के इलाज में मदद करते हैं। यह गले की जलन से भी राहत देता है, कंजेशन को साफ करता है और आपके बच्चे को आसानी से सांस लेने में सक्षम बनाता है। Usal LS Drops आपके बच्चे के लिए बलगम में पानी की मात्रा बढ़ाकर और उसे इतना पतला बना देता है कि वो बाहर निकल जाए। अपने बच्चे को भोजन के साथ या बिना भोजन के एक गिलास पानी के साथ यह दवा अपने बच्चे को दें। यदि आपके बच्चे का पेट खराब हो जाता है तो उसे भोजन के साथ देना पसंद करें। संक्रमण की गंभीरता के आधार पर आपको अपने बच्चे को कुछ दिनों से लेकर हफ्तों तक इस दवा को देने की आवश्यकता हो सकती है। अधिकतम लाभ के लिए अपने आप से दवा को अचानक बंद न करें, भले ही आपका बच्चा बेहतर महसूस करने लगे, और पूर्ण निर्धारित पाठ्यक्रम तक दवा जारी रखें। तेजी से राहत के लिए निर्धारित खुराक से अधिक न दें क्योंकि इससे अवांछित प्रभाव हो सकते हैं और आपके बच्चे की स्थिति खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य Side Effects में लार का अत्यधिक उत्पादन, थकान, सिरदर्द, चक्कर आना, मितली, उल्टी, दस्त, पेट में परेशानी, दाने, कपकपी और हाथों या पैरों में सुन्नता या झुनझुनी सनसनी शामिल हैं। आमतौर पर आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल हो जाने के बाद ये एपिसोड कम हो जाते हैं। हालांकि अगर ये प्रभाव आपके बच्चे के लिए बने रहते हैं या परेशान करते हैं तो तुरंत अपने बच्चे के डॉक्टर को रिपोर्ट करें। सांस की बीमारी, एलर्जी, हृदय समस्या, रक्त विकार, जन्म दोष, वायुमार्ग में रुकावट, फेफड़े की विसंगति, साइनस की समस्या, यकृत की दुर्बलता और गुर्दे की खराबी सहित किसी भी पिछले प्रकरण सहित अपने बच्चे का पूरा चिकित्सा इतिहास बताएं। खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र उपचार की योजना बनाने के लिए यह जानकारी महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।